जितिया व्रत 2023 जानते हैं कि इस साल 2023 में जितिया व्रत कब मनाया जाएगा। नहा खाए और पारण की तिथि, पूजा विधि, जितिया के व्रत का महत्व। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। जितिया व्रत 2023 हिंदू धर्म में जितिया व्रत का बहुत ही महत्व होता है। जितिया व्रत जिसे Jivitputrika व्रत भी कहा जाता है, ये व्रत संतान प्राप्ति, दीर्घ आयु और उनके सुखमय जीवन के लिए माताओं द्वारा रखे जाने वाले व्रतों में, में से एक प्रमुख व्रत है। मान्यता है कि इस दिन सुहागन महिलाएं अपनी संतान के लंबी उम्र, आरोग्य और सुखमय जीवन के लिए पूरा दिन निर्जला व्रत रखकर भगवान जितवाहन की पूजा आरती करती हैं। और ये भी माना गया है कि जो महिलाएं या माताएं अपने संतानों के लिए Jivitputrika व्रत रखती हैं, उनके संतानों को चारों ओर से यश और कृति मिलती है। जितिया व्रत 2023 जानते हैं इस साल 2023 में कब मनाया जाएगा जितिया व्रत। हिंदू पंचांग के अनुसार आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि से नवमी तिथि तक जितिया पर्व मनाया जाता है और जितिया व्रत शुद्ध अष्टमी तिथि को रखा जाता है, जिसका पारण नवमी तिथि के दिन होता है। जितिया पर्व तीन दिवसीय होता है। पहला दिन जितिया व्रत में पहले दिन सप्तमी को नहा खाए कहा जाता है। इस दिन महिलाएं नहाने के बाद ही भोजन करती हैं। इस साल 2023 को सप्तमी तिथि है 5 अक्टूबर 2023 दिन गुरुवार को। इसी दिन नहा खाए भी है। दूसरा दिन व्रत को दूसरे दिन को खुर जुतिया कहा जाता है और यही व्रत का खास और विशेष दिन होता है। ये दिन अष्टमी तिथि को पड़ता है और अष्टमी तिथि के लगते ही माताएं व्रत रखती हैं, वो भी निर्जला, यहाँ तक कि रात्रि में भी जल नहीं पिया जाता है। इस साल 2023 की अष्टमी है 6 अक्टूबर 2023 दिन शुक्रवार को और शुद्ध अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी इसी दिन यानी कि 6 अक्टूबर दिन शुक्रवार की सुबह छः बजकर चौंतीस से शुरू होकर दूसरे दिन 7 अक्टूबर शनिवार को सुबह आठ बजकर आठ मिनट पर समाप्त होगी। तीसरा दिन व्रत के तीसरे दिन व्रत का पारण करने के बाद भोजन ग्रहण के साथ ही इस महापर्व जितिया की समाप्ति हो जाती है। इस साल 2023 की नौमी है 7 अक्टूबर दिन शनिवार को सुबह आठ बजकर आठ मिनट से शुरू होगा।
Jivitputrika Vrat 2023 नहा खाए और पारण की तिथि। नहा खाए 5 अक्टूबर 2023 दिन गुरुवार को, निर्जला व्रत 6 अक्टूबर 2023 शुक्रवार की सुबह छः बजकर चौंतीस मिनट से शुरू। जितिया का पारण 7 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार को सुबह आठ बजकर आठ मिनट से। जितिया व्रत 2023। अब जानते हैं जितिया व्रत की पूजा विधि को। जो भी सुहागन महिलाएं और माताएं इस व्रत को रखती हैं, उन्हें जितिया व्रत के दिन स्नान आदि करने के बाद साफ वस्त्र धारण कर पूजा स्थान पर सूर्य नारायण और जित वाहन की कुश से निर्मित मूर्ति को स्नान कराकर स्थापित करना चाहिए। अब प्रतिमा या मूर्ति के समक्ष धूप दीप जलाकर नैवेद्य, पुष्प, रोली, फल आदि अर्पित कर उनकी आरती करके भगवान को मिठाई का भोग लगाकर जब मिठाई का भोग लगाकर जब पूजा समाप्त हो जाए तो Jivitputrika Vrat की कथा सुने या फिर पढ़े। इस व्रत में माताएं सप्तमी तिथि को नहा खाए की तिथि पूरा होने के तक ही भोजन करके और जल ग्रहण कर अष्टमी तिथि शुरू होते ही पूरे दिन निर्जला व्रत रखती हैं। इसके बाद अगले दिन यानी कि नौमी तिथि को व्रत का पारण के साथ ही Jivitputrika Vrat और जितिया व्रत का समापन होता है। जितिया व्रत 2023। अब जान लेते हैं जितिया व्रत के महत्व को। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Jivitputrika Vrat महिलाएं संतान की लंबी उम्र के लिए रखती हैं। ये व्रत संतान की भलाई के लिए माताएं कठिन उपवास रखती हैं, जिससे कि उनके संतान को दीर्घ आयु और सुखी जीवन का वरदान की प्राप्ति हो। माना जाता है कि अगर कोई विकट परिस्थितियों से बचकर निकल जाए या फिर किसी विकट परिस्थिति से किसी के प्राण बच जाते हैं तो कहा जाता है कि उसकी माँ ने जरूर जितिया व्रत किया होगा। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये जितिया व्रत वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.